Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड मार्केट में क्या क्या नई अपडेट आई है। बट उससे पहले फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे कि ग्रीड एंड फियर इंडेक्स क्या कह रहा है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो होता है फ्रेंड्स ये न्यूट्रल होता है और यहाँ से मीटर इस साइड में ऐसे चलता है और इस साइड में फ्रेंड्स मीटर ऐसे चलता है। तो फ्रेंड्स मतलब कि ये जो एरिया हो गया फ्रेंड्स, आप इसे बोलेंगे एक्सट्रीमली ग्रीड ये एरिया हो गया। और ये वाला जो फ्रेंड्स एरिया है फियर साइड में, ये फ्रेंड्स होता है एक्सट्रीमली फियर एरिया। मतलब कि जितना ज़्यादा सोलह के अगर जगह दस हो जाएगा तो फियर का मतलब जो रेशियो इंक्रीज होता है, तो इससे आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो फ्रेंड्स आप इसको देख सकते हो कि कुछ दिन पहले की बात करें तो ये तीस, पैंतीस, चौंतीस, कल के दिन का बात करें तो कल बीस प्लस में था, आज सिक्सटीन पे है। आप समझ सकते हो कि मार्केट जितना दिन लगाएगा रिकवर होने में, मतलब कि ऐसा नहीं है कि मार्केट डाउन होते जा रहा है, लेकिन मार्केट एक रेंज बाउंड में है। मान लो मार्केट को जितना गिरना था उतना तो मार्केट गिरा हुआ है, उसके बाद से इसी रेंज में ऐसे फ्लक्चुएट कर रहा है। तो लोग डरे हुए हैं इस पे, वो लोग प्राइस मतलब अपना इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते, क्योंकि कब यहाँ से वो फिर नीचे आ जाए उनको नहीं पता। वो इन्वेस्टमेंट कब करेंगे, जब इस रेंज को ये छोड़ के बिटकॉइन जो है वो फिर से अपर लेवल पे जाके चौवालीस लाख तैंतालीस लाख में एंट्री कर जाए और लगातार पंप करते जाए, तो फिर से लोग जो है वो पैनिक जो एक सिचुएशन बना है उससे बाहर निकल के फिर से इन्वेस्टमेंट शुरू होगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि अभी आपके दिमाग में अगर होगा कि मार्केट रिकवर क्यों नहीं कर रहा है, तो उसका सबसे बड़ा रीजन कुछ नहीं है फ्रेंड्स। सबसे बड़ा रीजन तो ये है फियर फैक्टर। और ये फियर फैक्टर किसके लिए है, एक आदमी का ये नहीं है फ्रेंड्स। जितने लोग इन्वेस्टमेंट में हैं, जो लोग इन्वेस्ट करते हैं, उन सभी का डाटा एक एवरेज निकाला जाता है और सभी के अकॉर्डिंग ये चेक किया जाता है कि मार्केट का क्या सिचुएशन है। तो ट्रेडिंग वॉल्यूम गिरा हुआ है, मतलब मार्केट में पैसा लोग नहीं डाल रहा है, बाई सेल वगैरह बहुत कम हो गया है, कुछ लोग ही कर रहा है जो एक्सपर्ट है या जिसको जानकारी अच्छा है। छोटे मोटे जो इन्वेस्टर है वो डरे हुए हैं। तो डरता कौन है फ्रेंड्स, जो हंड्रेड में अस्सी परसेंट जैसे हम लोग जो वाला भीड़ है, हम ही लोग में डरता है, और डरने के बाद जो हम लोग में और ज़्यादा जिसका पैसा से कमजोर है वो तो फ्रेंड्स सेल करके लॉस ले लेता है, बाद में फिर अफसोस करता है। तो वैसा आपको नहीं करना है, होल्ड करके रखिए, फिर से टाइम आएगा, फिर से मार्केट सही हो जाएगा और फिर से हम लोग को प्रॉफिट होगा। क्योंकि अभी तो ये मार्केट कुछ नहीं है फ्रेंड्स। अगर आपको, अगर नए हैं, आपको कुछ पता नहीं है, तो आप मई के टाइम में चेक कर लेना, मई जून के टाइम में। उस टाइम बिटकॉइन क्रैश हुआ था, उन्नीस लाख तक गया था, सबसे लो बनाया था मतलब इस साल में। और उसके अलावा फ्रेंड्स लगभग डेढ़ मंथ लग गया था मार्केट को, डेढ़ से दो मंथ रिकवर करने में। तो यही फ्रेंड्स सिनारियो होता है। तो ऐसा नहीं कि अभी भी डेढ़ दो मंथ लगेगा, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि इससे बुरा हुआ है मार्केट में, ये तो अभी कुछ है नहीं। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग एक एक न्यूज़ देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि थंबनेल में आपने देखा था, मैंने एक बात कही थी कि क्या मार्केट और dump होगा, तो वो इस इसलिए था फ्रेंड्स कि dump कैसे होगा।
मार्केट ऐसे जा रहा था, फिर ऐसे आया और फिर ऐसे फ्लक्चुएट कर रहा है। तो मार्केट में इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है, पैसा नहीं लग रहा है, वेल भी अभी पैसा नहीं लगा रहे हैं। तो वेल का तो बात हटा दो फ्रेंड्स, क्योंकि वेल को कभी लॉस नहीं होता है। अगर मार्केट ऐसे जाता है तो यहाँ से वेल क्या करते हैं, उनको पता होता है कब निकलना है, वो यहाँ से पैसा अपना निकाल लेते हैं। जैसे पैसा हेवी अमाउंट में मार्केट से बाहर जाता है, प्राइस डाउन होता है। जैसे प्राइस डाउन होता है तो हम लोग जैसे लोग जो है इसको और नीचे लाते हैं। और फिर एक टाइम पर जो सेल होता है, कितना लोग सेल करेगा, जितना सेल होने वाला वही करेगा। जब सेल करने को कुछ बचेगा नहीं तो आदमी रुक जाएगा, सेल करना बंद कर देगा। फिर ये लोग एक टाइम पे देख के इसको मार्केट को पंप करते हैं और एकाएक पंप करके ऊपर नहीं ले जाते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि बच्चे कुछ लोग जो ट्रैप नहीं हो पाते उनको इस एरिया में फिर ट्रैप किया जाता है और यहाँ से एक बार और मार्केट को डाउन करते हैं और फिर ऊपर ले जाते हैं। तो ये एक तो एक नॉर्मल स्ट्रेटेजी है जो कि बेसिक है, जो कि सबको पता होता है, बट जरूरी नहीं कि हमेशा इसी आ, मतलब स्टाइल से मार्केट को अप या डाउन किया जाए। ये एग्जाम्पल मैं सिर्फ देखे इसलिए बता रहा हूँ कि जो नए जो चैनल सॉरी चैनल पे नहीं, मतलब जो नए लोग आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं crypto market से, जो इंडियन यूजर हैं जो कि बिल्कुल नए हैं, उनको इसका ए बी सी डी पता है बट उससे ज़्यादा कुछ नहीं पता है। उनके लिए छोटा छोटा मैं टिप्स वीडियो में शेयर कर देता हूं। और अगर जो जानकार है उनको ये बोरिंग लगता है तो उसके लिए सॉरी। और आगे से मैं इन सभी चीज़ों के लिए एक अलग से कंटेंट लाऊंगा, अलग से वीडियो लाऊंगा, एक एक छोटा छोटा चीज़ हर चीज़ सिखाया करूँगा, बट अभी नहीं फ्रेंड्स, अभी उसमें टाइम है। तो चलो फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करते हैं न्यूज़ की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे है Indian crypto bill exchange CEO discusses what to expect. जैसे कि फ्रेंड्स ये मुद्दा चल रहा है ना इंडिया में कि जो फॉरेन एक्सचेंज है उसे बैन किया जाएगा, इंडिया वाला एक्सचेंज है उस पर भी कुछ कुछ क्या क्या करने वाले हैं गवर्नमेंट, जो कि ऑफिशियल भी कुछ खुल के अभी अच्छे से अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। तो उसी पे ये जो सीईओ है इन्होंने क्या कहा है, तो यहाँ पे पढ़ते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे लिखा है, there are reports that Indian government may impose restrictions on self custodial cryptocurrency wallets and only allow Indian crypto exchange. समझ गया फ्रेंड्स यहाँ पे कि रेस्ट्रिक्शंस लगाएंगे और सिर्फ यहाँ पे अलाउ करेंगे इंडियन crypto exchange, जैसा कि बीच में हुआ था कि बाइनेंस वगैरह जो भी फॉरेन एक्सचेंज है इंडिया में वो बैन हो जाएंगे। The CEO of a major cryptocurrency exchange in India has shared his thoughts of the possible restriction. The Indian government has listed a cryptocurrency bill to taken up in the current session of parliament. जैसे कि ये जो अभी पार्लियामेंट में जो नया बिल पेश किया जाएगा उसमें एक्सचेंज को लेकर भी जो बिल वगैरह, क्योंकि मतलब पूरा cryptocurrency को लेकर एक अच्छा सा स्ट्रेटजी बना के एक फ्रेम तैयार करके डाल दिया जाएगा। हर तरह का रूल होगा, कुछ भी बचा नहीं होगा, सब कुछ उसमें डाल देगा गवर्नमेंट और उस हिसाब से फिर काम होगा। तो ये जो है ये एक सीईओ एक्सचेंज के उन्होंने अपना शेयर किया। तो यहाँ पे बात करते हैं सीधे हम लोग नीचे आ गए। तो यहाँ फ्रेंड्स आप देख सकते हो वजीर एक्स सीईओ है सेट्टी जी, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि I don't believe you can prohibit the use of software, self custodial wallets are just software, without self custodial wallets you can not interact with many of the decentralised service. इनका कहना है कि मतलब ऐसा जो आप करने का सोच रहे हैं इस कर, ऐसा करके मतलब कुछ हो नहीं पाएगा, क्योंकि मतलब इस तरह से काम होता ही नहीं है। डिसेंट्रलाइज जितना भी सर्विस है उसके लिए अगर आप रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो ऐसा ऐसा इनका कहना है, ये अपना थॉट शेयर किए हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये जो कह रहे हैं ऐसा कुछ होने वाला है।
जो भी हॉट टॉपिक्स होता है उस पर अपने अपने बड़े बड़े लोग अपना अपना थॉट, अपना ओपिनियन डालते हैं, तो उसी तरह से है। और इस न्यूज़ को और डिटेल में डेप्थ में अभी नहीं बताऊंगा फ्रेंड्स, इसके लिए मैं सेपरेट एक अलग वीडियो बना दूंगा क्रिप्टो बिल एक्सचेंज का अपडेट पे। अभी हम लोग सिर्फ बात करते हैं हेडिंग कि क्रिप्टो मार्केट से रिगार्डिंग क्या क्या टॉपिक है जो आया हुआ है। तो फ्रेंड्स ये एक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं Phemex is bringing its community dreams to life celebrating its second anniversary. तो ये जो है फेनेक्स, सॉरी फेनेक्स बोल रहा हूँ मैं, फेमेक्स। तो फ्रेंड्स ये जो है क्या कर रहा है, अपना सेकेंड एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहा है। तो ये Singapore based crypto exchange currency है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो चलो फ्रेंड्स इसके बारे में अब ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की कोई जरूरत हम लोग को फिलहाल नहीं है। अब यहाँ पे आते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है। एल सल्वाडोर का जो भी न्यूज़ होता है पॉजिटिव ही होता है फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ से अच्छा अच्छा ही न्यूज़ निकल के आता है। तो यहाँ पे देख लो friends, El Salvador president tells Peter Schiff benefit of switching gold reserves to bitcoin. तो यहाँ पे बोल रहे हैं, ये बेनिफिट के बारे में बात कर रहे हैं कि गोल्ड को अगर बिटकॉइन में स्विच कर दें, मतलब जो भी उनका रिजर्व है, जैसे हर कंट्री के पास अपना गोल्ड रिजर्व होता है, तो उनके पास जो भी गोल्ड रिजर्व है अगर उसको बिटकॉइन में हम लोग कन्वर्ट कर दें तो क्या बेनिफिट होता, उसी के बारे में ये उन्होंने मतलब ट्वीट वगैरह किया होगा या मीडिया में जो भी बात आई है। तो यहाँ पर हम लोग पढ़ लेते हैं, अब उसके बाद सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा हुआ है, the president of El Salvador has revealed that his country holds 44,106 OZ dot of gold in its reserves that has lost some value over the past year. He told Goldbug Peter Schiff that if El Salvador has sold its gold and bought Bitcoin last year, it would now be worth 125 million dollar more. तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा, इन्होंने कहा है कि पिछले कुछ साल सालों में जैसे कि गोल्ड इन्होंने जो रिजर्व करके रखा है उसका वैल्यू जो है वो कम ही होते गया है, मतलब कुछ वैल्यू कम हो गया, मतलब थोड़ा लॉस हो गया है। और अगर पास्ट ईयर में सभी गोल्ड को बेच के, मतलब जितना का गोल्ड हो रहा है उसका जो वैल्यू हो रहा है, अगर उसको ये बिटकॉइन में इन्वेस्ट कर दिए होते तो आज इनके पास 125 मिलियन का जो, सॉरी 125 मिलियन डॉलर जो है इतना और ज़्यादा होता, मतलब जो इनके पास वैल्यू निकल गया था उसमें ये एडिशनल हो जाता, मतलब इनको प्रॉफिट होता अच्छा खासा। तो यही ये बोल रहे हैं। नीचे फिर डिटेल में नहीं आएंगे फ्रेंड्स क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है। तो चलो फ्रेंड्स और हम लोग देखते हैं। तो और अब मार्केट में कुछ उस तरह का न्यूज़ नहीं है। ये एक हेडिंग है, आप पढ़ लो यहाँ पे, value looked in DeFi slips 5% in 24 hours, A M M and release tokens take double digit losses. तो फ्रेंड्स ये जो एक है आप पढ़ लो। इसी तरह से फ्रेंड्स अभी अगर मार्केट की बात करें तो कुछ उस तरह से पॉजिटिव न्यूज़ नहीं आई है, और जैसे ही पॉजिटिव न्यूज़ आएगी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा और आपको उसका इंपैक्ट भी देखने को मिल जाएगा, क्योंकि जिस तरह से निगेटिव न्यूज़ आके मार्केट में पैनिक क्रिएट कर देता है और लोग सेल कर देते हैं, मार्केट क्रैश करा, करा देता है, उसी तरह पॉजिटिव न्यूज़ जब बहुत बड़ा आता है तो मार्केट को पंप भी अच्छा करा देता है। तो फ्रेंड्स फिलहाल के लिए मार्केट अभी कब पंप करेगा, आज भी कर सकता है, कल भी कर सकता है, कुछ सर्टेन मार्केट को लेकर कभी भी कोई नहीं बोल सकता है, क्योंकि जो शेयर मार्केट होता है या क्रिप्टो मार्केट होता है ये सब हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी का चीज़ नहीं होता है। नाइन्टी नाइन परसेंट आप पॉसिबल हो सकते हैं, बट हंड्रेड परसेंट नहीं बोला जा सकता है। तो फ्रेंड्स जल्द ही, हाँ बट इतना श्योर है फ्रेंड्स, जल्द ही क्रिप्टो मार्केट फिर से रिकवर होगा, पंप होगा, बट डेट सर्टेन नहीं है कि आज, कल, परसों कब। तो चलो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।
अच्छा।
है।